हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही अद्भुत ज़िले के बारे में जिसका नाम है भागलपुर। तो भागलपुर में आपको काफ़ी सारी डाइवर्स चीज़ें दिखेंगी, जैसे कि भागलपुर का इतिहास, भागलपुर का वर्णन हमारे प्राचीन इतिहास में, भागलपुर का कल्चर, और आज के समय में जब हम वेजिटेशन, एनवायरनमेंट और स्पीशीज़ की बात कर रहे हैं तो भागलपुर को इसमें भी एक बहुत ही प्राथमिक स्थान पर रखा गया है, जहाँ पे भागलपुर में बहुत सारे कंजर्वेशन रिसोर्सेज हैं। या फिर अगर हम बात करें हमारे एक प्रथा के बारे में, जहाँ पर हम बैद्यनाथ धाम जाकर शिवलिंग पर जल चला चढ़ाते हैं, तो उसमें भी भागलपुर का एक बहुत ही मुख्य भूमिका है। तो आइए समझते हैं भागलपुर के बारे में। भागलपुर का मतलब, ये शब्द कहाँ से आया? तो कहते हैं कि भागलपुर जो है इसका मतलब होता है भाग्य, है ना। तो भाग भाग भाग्य शब्द से ये भागलपुर बना। भाग्य का मतलब हुआ लक, यानी कोई ऐसा जगह जहाँ पर जहाँ का भाग्य अच्छा हो, तो ये शब्द आया भागलपुर। अब यहाँ पर जब हम भागलपुर को मैप में देखेंगे तो आपको बिहार में यहाँ पे ये भागलपुर दिखेगा साउथ ईस्टर्न पोर्शन में। तो साउथ ईस्टर्न पोर्शन में आपको ये भागलपुर दिख रहा है, और अगर आप इसको देख रहे हैं, इसकी चौहद्दी के बारे में हम समझ रहे हैं, तो छः डिस्ट्रिक्ट हैं जिससे ये अपना सीमा साझा कर रहा है, अपना बॉर्डर टच कर रहा है, जिसमें से बांका है, मुंगेर है, खगड़िया है, मधेपुरा है, पूर्णिया है और कटिहार है। और यहाँ पर कौन सा राज्य है? तो ये राज्य है झारखंड, जिससे ये अपना सीमा साझा कर रहा है। तो अब हम समझ चुके हैं भागलपुर के बारे में कि भागलपुर अपनी सीमा कहाँ कहाँ साझा कर रहा है। भागलपुर का नाम सुनते ही आपको सबसे पहले क्या याद आता है? अब जैसे अगर मेरे सामने कोई भागलपुर कहे तो मुझे याद आएगा जर्दालू आम या फिर सिल्क सिटी, है ना। भागलपुर को हम सिल्क सिटी के नाम से भी जानते हैं। सिल्क सिटी यानी कि रेशम का शहर। अब अगर सिल्क सिटी के नाम से हम इसे जानते हैं तो सिल्क आपको पता है कि कितने प्रकार के होते हैं? तो सिल्क जो है ये अब आपका हो गया मलबरी सिल्क या आपका ईडी सिल्क, है ना, ईडे सिल्क, तसर सिल्क। तो सिल्क जो है वो कई प्रकार के होते हैं, जिसमें से तसर सिल्क वो सिल्क है जिसका कल्टीवेशन तसर सिल्क ही भागलपुर में यहाँ पर उगाया जाता है ज़्यादा, यानी कि इसका जो कल्चर होता है सिरी कल्चर हम कहते हैं सिल्क के कल्टीवेशन को सिरी कल्चर। इसके कीड़े होते हैं और कीड़ों का पालन किया जाता, उसको पाला जाता है। साथ ही साथ इसका एक कोकून बैंक भी भागलपुर में ही स्थापित किया गया है। कोकून बैंक, कोकून जो वो कीड़े होंगे कोकून, उनको हम उनका कल्टीवेशन करते हैं और वो बैंक भी भागलपुर में ही इसको स्थापित किया गया है। साथ ही साथ भागलपुर का नाम सुनते ही आपको जर्दालू आम याद आता होगा, तो जर्दालू आम को भी यहाँ पर जी I tag मिला दो हज़ार अठारह में, और मालदा आम भी भागलपुर का खासा प्रसिद्ध है।
फिर हम ये जान गए हैं, तो अब इसमें ना बहुत सारी स्टोरीज हैं भागलपुर को लेकर। अब जैसे जो सबसे फेमस स्टोरी है वो ये है कि अशोक की माताजी, अशोक की माताजी जिनका नाम है सुभान, यहाँ पे हम इसका साक्ष्य भी पाया गया है, तो इनका नाम शुभ दान द्रांगी है। तो शुभ द्रांगी जो है ये एक्चुअली भागलपुर से बिलोंग करती थी और ये भागलपुर की थी। और फिर बिंदुसार जो कि अशोक के पिताजी हैं, बिंदुसार की शादी हुई इनसे और अशोक का जन्म हुआ। तो बिंदु बिंदुसार की पत्नी या अशोक की माताजी जो हैं वो यहाँ से ही थी। फिर हम देखेंगे कि क्या यहाँ पर गंगा नदी, क्या ये गंगा के तट पे है? तो बिल्कुल सही बात है कि ये गंगा के तट पे है। पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या के हिसाब से भी इसकी जनसंख्या ज़्यादा है, यानी कि बिहार में ये तीसरे स्थान पे आता है अगर हम जनसंख्या की बात करेंगे। सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है, इसे स्मार्ट सिटी मिशन में भी डाला गया है, यानी कि जब हम बात करते हैं कि हम अपने शहरों को स्मार्ट सिटी बनाएंगे तो इसे इस मिशन में भी डाला गया है। फिर हम बात करेंगे कि ये इकलौता ऐसा डिस्ट्रिक्ट है बिहार में जिसका जो कि कैपिटल यानी कि पटना के बाद, जो पटना राजधानी है हमारा, उसके बाद यहाँ पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं जैसे कि triple I T, T M B U या एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पे बात यही हो रही है कि ज़्यादातर जो पटना में क्या है, एम्स है, एन I T है, आई I T है, लेकिन पटना के बाद जो आपका ट्रिपल I T है ये आपका भागलपुर में पड़ता है। ऐसे भी जब आप बात करते हैं भागलपुर के बारे में तो आप पढ़ते हैं कि करीबन सेवन सेवेंटी फाइव से लेकर आठ सौ ए डी के बीच में जब यहाँ पे धर्मपाल आए थे तो धर्मपाल ने यहाँ विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना की। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी में काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ाई जाती थी, बौद्ध संस्कृति के बारे में भी यहाँ पर वर्णन था। यहाँ विहार था। विहार का मतलब होता है कि जब बाहर से विद्यार्थी आते हैं तो वो एक जगह रुकते हैं और वहाँ रुक के वो पढ़ाई करते हैं। तो यानी कि रुकने के लिए यहाँ पे बहुत सारे विहार बने थे। और और उसके बाद जैसे कि नालंदा यूनिवर्सिटी को बख्तियार खिलजी ने ख़राब कर दिया, उसे मतलब उसे पूरी तरह से उसका विनाश कर दिया। उसी तरह से जो ये विक्रमशिला यूनिवर्सिटी है भागलपुर में, इसे भी बख्तियार खिलजी ने ख़राब कर दिया था। इसके अलावा आप जानते हैं कि गैंगेटिक डॉल्फिन है ना, तो ये सारी चीज़ें अभी हम जानेंगे इस, इसके बारे में। तो यहाँ पे आप सबसे पहले तो ये समझ गए हैं कि भाग्यशाली जगह है और भाग इसका पुराना नाम एक्चुअली मालिनी भी था। तो अब जब हम बात करते हैं तो ये इसको कर्ण की राजधानी भी कहते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि जब हम बात करेंगे यहाँ बिहार के बारे में तो बिहार में तीन महाजनपद हैं, है ना। तो आप जानते हैं कि टोटल पूरे भारत में सोलह महाजनपद हैं और इन महाजनपद में से तीन महाजनपद कहाँ हैं, कौन से महाजनपद? तो ये हो गया मगध, फिर आप जानते हैं कि वज्जी, और लास्ट में है अंग, है ना। तो मगध का कैपिटल क्या बना? पहले ये ग्रीवराज था और राजगीर भी आप बोल सकते हैं। तो सबसे पुराना इसका राजधानी जो है वो राजगीर रहा, और फिर उज्जैन ने इसकी राजधानी पाटलिपुत्रा कर दी, ये तो आप जानते हैं। इसके अलावा वज्जी जो है इसकी राजधानी रही वैशाली, और वैशाली आप गणराज भी रहा, ये भी आप जानते हैं। अब बात आता है भागलपुर की। तो ये जो है ये आज जो उस समय हम अंग पढ़ते हैं तो आज का भागलपुर उस समय के अंग में पड़ता था भागलपुर, है ना। लेकिन इसकी राजधानी क्या थी? अंग की राजधानी थी चंपा। तो यही नाम है चंपा, भागलपुर का पुराना नाम था। इसके अलावा भागलपुर को कुछ जगह में मालिनी नाम से भी जाना जाने लगा, मालिनी के नाम से जाना जाने लगा। फिर अगर एक हिस्टोरियन की बात करें तो आप जानते हैं कि हर्षवर्धन के समय में ह्युआंग सैंग जो हैं वो यहाँ पर आए थे बिहार, और ह्युआंग सैंग जो हैं वो भागलपुर भी विजिट किए थे। तो ह्युआंग सैंग ने अपने अपने ट्रैवलर अकाउंट में भागलपुर के बारे में मेंशन किया है। अगर हम बात करेंगे अपने माइथोलॉजी के बारे में तो वहाँ पे कर्ण, कर्ण आप जानते हैं कि जो पांडव थे उनके सौतेले भाई थे कर्ण, और कर्ण ने कौरवों का कौरवों की सहायता की थी, तो कर्ण की राजधानी भी भागलपुर को माना जाता है। तो भागलपुर के बारे में हमने ये सारी चीज़ें जानी। अगर हम ज्योग्राफी की बात करेंगे तो हमने जान लिया कि कटिहार, पूर्णिया, मधेपुरा, खगड़िया, मुंगेर और बांका से ये सीमा साझा करता है। और राज्य में कौन सा हो जाएगा? तो ये झारखंड राज्य है जिससे ये सीमा साझा करता है। लैटिट्यूड की अगर हम बात करेंगे तो लैटिट्यूड में आप देख रहे हैं कि पच्चीस डिग्री सात मिनट और पच्चीस डिग्री तीस मिनट नॉर्थ ये लैटिट्यूड है। लॉन्गिट्यूड की अगर हम बात करेंगे तो छियासी डिग्री सैंतीस मिनट, सत्तासी डिग्री तीस मिनट। फिर एरिया की बात करेंगे तो यहाँ पे आप देखिएगा कि दो पाँच छह नौ स्क्वायर किलोमीटर तक का एरिया है। बॉर्डर की हमने बात कर ली कि नॉर्थ में मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार है, साउथ में दक्षिण में बांका है, उसके बाद पूरब में यहाँ पे गोड्डा और साहेबगंज ये झारखंड का है। साहेबगंज के बारे में भी आप जानते हैं, साहेबगंज वो जगह है जहाँ से गंगा टच करती है झारखंड को। फिर हम देखेंगे कि वेस्ट में आप देखेंगे मुंगेर और खगड़िया है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर ज्योग्राफी के हिसाब से जान गए हैं। अब ज्योग्राफी के हिसाब से हम टेम्परेचर की बात करें तो ज़्यादातर इसकी टेम्परेचर अड़तालीस डिग्री सेल्सियस तक चली जाती है, कम से कम सोलह डिग्री सेल्सियस में ये रहता है। फिर हम देखेंगे कि जो एवरेज रेनफॉल है वो इंच में इक्यावन पॉइंट पाँच इंच यहाँ पे रेनफॉल है। सेंटीमीटर में आप मुझे बताइएगा ज़रा कमेंट सेक्शन में कि कितना यहाँ पर रेनफॉल होता है।
फिर हम देखेंगे, देखिए मीन सी लेवल, यानी कि इस तरह से भी सवाल आ रहा है। अब देख कोसी से पूछा गया था सिक्सटी नाइन्थ B P S C में, तो ये एक सौ इकतालीस फीट जो है ये सी लेवल से ऊंचा है। और इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट नदी है वो गंगा नदी है। अब गंगा नदी जो है यहाँ पर उत्तर वाहिनी हो जाती है, उत्तर वाहिनी हो जाती है, इसका मतलब है कि ये उत्तर की ओर, उत्तर की तरफ टुवर्ड्स नॉर्थ ये बहती है। तो आप जानते हैं कि गंगा जनरली जो है वो इस तरह से बहती है, लेकिन कहीं कहीं ये उत्तर की तरफ बहने लगती है। और ये भागलपुर वो जगह है जहाँ पर गंगा उत्तर की तरफ बहती है। जब भी गंगा उत्तर की तरफ बहेगी तो उस जगह का उस जगह का कल्चरल, यानी कि वहाँ पर जो पूजा पाठ है उसका एक खासा प्रबंध रहेगा या उसको एक खास चीज़ के लिए भी जाना जाने लगेगा। तो उसी तरह से यहाँ पर भी गंगा उत्तर की ओर बहती है। तो गंगा, कोसी, बड़वा, चंदन, ये सारी नदियाँ यहाँ पर बहती है। फिर जब आप मिट्टी की बात करेंगे तो चीनी मिट्टी, लाल मिट्टी, बलुआई मिट्टी, ग्रेनाइट, ये सारी मिट्टी भी यहाँ पर पाई जाती है। ठीक है, समझ गए हैं। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि चंपा, चंपा इसका नाम रहा, मालिनी इसका नाम रहा, हेनस्यांग ने भी इसका वर्णन किया। साथ ही साथ आप बिंदुसार और अशोक की स्टोरी भी यहाँ पर समझ चुके हैं। तो फिर अब हम नेक्स्ट बढ़ेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पर कि साउथ ईस्टर्न पार्ट ऑफ, जो इसका साउथ ईस्टर्न पार्ट है, तो यहाँ पर मुगल के टाइम में भी इसको जाना जाने लगा। तो मुगल के टाइम में जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ था, आप जानते हैं कि शेर शाह सूरी और हुमायूं की लड़ाई हुई थी। और शेर शाह सूरी और हुमायूं की लड़ाई जो है ये आपका चौसा का युद्ध हुआ, कन्नौज का युद्ध हुआ। तो एक्चुअली हुमायूं जो है शेर शाह पर अटैक करने के लिए आए थे और उस समय वो भागलपुर में ही रुके हुए थे। फिर आप देखिएगा कि consist of a large area east, यहाँ पे आप देखिएगा ईस्ट ऑफ सरकार मुंगेर, ठीक है। तो यहाँ ये मुंगेर का भी पार्ट रहा और ये जो है सेपरेट हुआ मुंगेर से अठारह सौ बत्तीस में, ठीक है। This also include Munger which was separated in eighteen thirty two, ठीक है। तो सहरसा डिस्ट्रिक्ट, यहाँ से एक सहरसा डिस्ट्रिक्ट निकल के बाहर आया, नाइनटीन फिफ्टी फोर में हमने सहरसा को अलग कर दिया। फिर नाइनटीन नाइंटी वन में बांका सब डिवीजन जो है इसको अलग एक स्टेटस दिया गया। तो ये सारे जो इतने मुंगेर आप देख रहे हैं, चाहे आप यहाँ पर सहरसा देख रहे हैं, चाहे आप बांका देख रहे हैं, ये इसका पार्ट था और उसके बाद अलग अलग साल में इसको अलग किया गया। इस तरह से मैच the following के क्वेश्चंस भी आपके आ जाते हैं, है ना। फिर आप देखिएगा कि the name is said to have been given by Mughal officers, तो मुगल ऑफिसर्स ने इसका नाम भागलपुर दिया। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी के बारे में आप जान ही गए हैं कि सत्तर सौ सात सौ पचहत्तर से लेके आठ सौ के बीच में, आठ सौ एडी के बीच में ये पाल वंश के शासक धर्मपाल ने ये गांव का नाम आप याद रखिएगा अंतिचक, ठीक है, अंतिचक गांव इसका नाम है। और अंतिचक गांव में ही एक्चुअली इसको, ये जो यूनिवर्सिटी है, ये विश्व ये जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है, इसको बनाया गया था धर्मपाल के द्वारा। और यहाँ पे काफ़ी विहार बनाए गए थे ताकि जैसे कि हॉस्टल्स होते हैं, स्टूडेंट्स आके रुके और वहाँ पे पढ़ें। तो ये भागलपुर के डिवीजन, भागलपुर जो है वो भागलपुर डिवीजन में पड़ता है। इसका हेडक्वार्टर भी आपका भागलपुर हो जाएगा। यहाँ पे लोकसभा की सीट एक है। फिर हम बात करेंगे विधानसभा की तो छः सीटें हैं। सब डिवीजन यहाँ पर तीन अनुमंडल हैं, साथ ही साथ ब्लॉक यहाँ सोलह है, पंचायत यहाँ पे दो सौ बयालीस है और पंद्रह सौ पंद्रह यहाँ पर क्या है तो गांव है, ठीक है। तो ग्राम जो है वो इतने हैं। फिर और बाकी डेटा की बात करें तो पॉपुलेशन के हिसाब से यहाँ पे population thirty lakh thirty seven thousand seven hundred and sixty six है। अगर हम पर स्क्वायर किलोमीटर की बात करें यानी जनसंख्या घनत्व की बात करें तो ये ग्यारह सौ बयासी इसकी जनसंख्या घनत्व है। सेक्स रेशियो यानी कि हज़ार पुरुषों पे आठ सौ अस्सी महिलाएं हैं। लिटरेसी रेट थोड़ा कम है, sixty three point one four percent है। और लैंग्वेजेस, भाषा कौन सी बोली जाती है तो हिंदी है, अंगिका है, मैथिली है और यहाँ पर प्रत्युषिनी भाषा भी बोली जाती है। इसके अलावा हम देखेंगे कि इसका जो पूरा एरिया है वो तो हम समझ ही गए हैं, two five six nine square kilometre. और डेंसिटी इसकी यानी कि पर पर स्क्वायर किलोमीटर ये आप याद रखिएगा ग्यारह सौ बयासी है। ये सब कुछ एक्चुअली अभी दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अकॉर्डिंग है, क्योंकि दो हज़ार इक्कीस का जनगणना अभी आया नहीं है, है ना। तो यहाँ पे हमने ये भी समझ लिया। फिर फसल की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे धान की खेती होती है, राइस, गेहूं की खेती होती है, मे उसके बाद मेज़ की खेती होती है, बार्ली की खेती होती है, ऑयल सीड्स यानी कि तिलहन की भी खेती होती है। और एग्रीकल्चर ही इसका इम्पॉर्टेंट क्षेत्र है। लेकिन साथ ही साथ कॉटेज इंडस्ट्री या फिर जो लघु उद्योग होते हैं, स्मॉल बिजनेसेस, इसमें भी इसका एक खासा रोल है। इसका कारण ये है कि बहुत सारे ऐसे आ, हमारे इंडस्ट्रीज़ हैं जो यहाँ पर स्टैब्लिश किए गए हैं। साथ इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है आपका हैंडीक्राफ्ट, है ना। तो हस्त ये जो करघा है तो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर बहुत सारे बनाए गए हैं, खासकर सिल्क के कारण। जो सिल्क का इसमें तसर सिल्क उगाया जाता है, इसके कारण यहाँ पर silk institution and agriculture university तो है ही, पर हैंडीक्राफ्ट को भी यहाँ पर खासा बढ़ावा दिया गया है। फिर हम देखेंगे कि अब हम बात करते हैं डॉल्फिन के बारे में। तो डॉल्फिन का रिसर्च सेंटर और डॉल्फिन को दो हज़ार नौ में नेशनल एक्वेटिक एनिमल यानी कि नेशनल जल जीव माना गया। ये एक एंडेंजर्ड स्पीशी है। डॉल्फिन के बारे में अभी उनसठ बी पी एस सी में भी सवाल आया था, तो आपको पता होना चाहिए कि ये अंधे होते हैं और ये जो है वो अपने वेव्स के अकॉर्डिंग ट्रैवल करते हैं। फिर सुल्तानगंज से लेकर कहलगांव, ठीक है, तो सुल्तानगंज से लेकर कहलगांव का जो ये क्षेत्र है इसमें ही डॉल्फिन के कंजर्वेशन के लिए काम किया गया है। मीठे पानी में डॉल्फिन पाई जाती है, यानी डॉल्फिन खारे पानी में नहीं पाई जाएगी। ऐसा नहीं है कि समुद्र में डॉल्फिन पाई जाएगी, डॉल्फिन जो है मीठे पानी में पाई जाएगी। इस कारण से ये ये जो है वो नदियों में बहती है, ठीक है। तो डॉल्फिन के बारे में हमने जाना। अब इसी जगह में आप देखिएगा कि भागलपुर में ही कछुओं का भी पुनर्वास, यानी कि यहाँ पर इसको भी हम कंजर्व करने की बात करते हैं। कछुए जो है नाइनटीन सेवेंटी टू के according, wild life protection act के अकॉर्डिंग ये शेड्यूल्ड वन स्पीशीज़ है और कछुए का भी हमको क्या करना है, तो उनको भी हमको कंजर्व करना है। इसके लिए भी भागलपुर में खासा इंतजाम किया गया है। कछुए और डॉल्फिन के अलावा यहाँ पे जो वल्चर्स होते हैं, भागलपुर का जो गाँव है कदवा, तो कदवा में वल्चर यानी कि गरुड़ प्रजनन केंद्र बनाया गया है। और अगर आप भारत में और दुनिया भर में देखिएगा तो सिर्फ कंबोडिया, भारत में असम और फिर तीसरा भागलपुर है, यानी कि भारत में दो और दुनिया भर में तीसरा भागलपुर में ये गरुड़ का हम क्या कर रहे हैं, प्रजनन क्षेत्र बना रहे हैं। गरुड़ एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है। आपने सुना होगा कि विष्णु जी का ये वाहन है गरुड़, तो इसकी भी वहाँ पे पूजा की जाती है। अगर पूजा की बात करें तो एक्चुअली अभी हम शिव मंदिर के बारे में बात करेंगे। भागलपुर जो है वो तंत्र विद्या के लिए भी जाना जाता है। विक्रमशिला में तंत्र विद्या की भी पढ़ाई होती थी। तो अब हम जान रहे हैं कि जो गैंगेटिक डॉल्फिन है, साठ किलोमीटर का एक स्ट्रेच बनाया गया है सुल्तानगंज से लेकर कहलगांव, और इसको नाइनटीन नाइंटी वन से ही बनाया जा रहा था। एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है डॉल्फिन की, और डॉल्फिन का यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इसको कंजर्व करने की कोशिश कर रहे हैं विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी में, जो कि भागलपुर में है, है ना। और भागलपुर जो है वो अपने इम्पोर्टेंट बर्ड एरिया यानी कि बर्ड नेशनल सेंचुरी के लिए भी जाना जाता है। क्लियर है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों को। आगे देखेंगे हम कि यहाँ पर जैसे कि हमने देखा कि और भी जो पक्षी है और भी जानवर है, है ना। जैसे यहाँ पे बात क्या हो रही है कि गरुड़ की हम यहाँ पर कंजर्वेशन कर रहे हैं, इसकी भी बात यहाँ चल रही है। अब बात होती है धर्म की, तो धर्म में आप देखिए यहाँ पर काफ़ी फेमस शिव जी का मंदिर है। शिव जी के मंदिर के सामने काली माता का मंदिर है। और शिव और काली यानी कि हिंदू धर्म के अलावा भी बाकी बहुत सारे धर्म के लिए ये इम्पोर्टेंट जगह है, बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है। अब जैसे बुद्ध की तांबे की मूर्ति यहाँ पाई गई थी जो कि अब लंदन में रखी गई है, तो ये मूर्ति दिखाता है कि यहाँ पे बुद्धिज़्म का भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव रहा। उसके बाद आप देखेंगे कि जैन जैन की ये मूर्ति पाई गई थी, तो ये कौन से जैन भगवान है? ये वासु पूज्य जैन भगवान है जो कि बारहवें तीर्थंकर थे, और इस इनका जो मूर्ति है ये चंपापुर दिगंबर जैन सिद्ध क्षेत्र में पाया गया। तो ये टूरिस्ट एरिया है, जैन के लिए भी हो गया। उसके बाद आप देखिएगा कि पत्थर घट्टा पहाड़ी, जैसे कि आपका ये मंदार पहाड़ी है, पत्थरघट्टा पहाड़ी है, तो इन पहाड़ियों पे भी लोग जाते हैं, टूरिस्ट क्षेत्र ये भी है। अब भागलपुर को अपने मंजूसा पेंटिंग के लिए भी जाना जाता है। तो मंजूसा पेंटिंग में एक्चुअली अगर हम देखेंगे तो मंजूसा का मतलब क्या होता है, मंजूसा का मतलब होता है बॉक्स, है ना। तो बॉक्स इसका मतलब होता है, इसमें पिंक कलर का इस्तेमाल किया गया, ग्रीन कलर का इस्तेमाल किया गया और येलो कलर का इस्तेमाल करके यहाँ पर पेंटिंग बनाई गई। अब जब पेंटिंग बनाई जाती है तो वो कोई ना कोई कहानी को बताता है, तो यहाँ पर भी कहानी को बताया गया, जिसमें आप विश्वहरी जो कि दस्तक पुत्री थी शिव जी की, तो उन्होंने कहा था कि उनकी पूजा होनी चाहिए, उनकी पूजा नहीं होने के कारण उन्होंने बाला की जान ले ली और बाला की जो पत्नी है बिहुला, उन्होंने बाला की जान वापस ली, जैसे कि वापस उनको जीवित करवाया। जैसे कि सावित्री की स्टोरी है, उसी तरह का कहानी जो है वो मंजूसा पेंटिंग में भी दर्शाया जाता है। तो आपके लिए ज़रूरी बस इतना जानना है कि मंजूसा जो है वो बॉक्स के ऊपर पेंटिंग की जाती है, पिंक, येलो और ग्रीन कलर की। इसमें नेचुरल कलर्स का इस्तेमाल होता है। नेचुरल कलर का इस्तेमाल होता है, इसका मतलब है कि उड़हुल के फूल से पिंक कलर निकाल लिया गया या पत्तों से हरा रंग निकाल लिया गया, तो उस तरह से नेचुरल नेचुरल कलर का इसमें रंग का इस्तेमाल किया जाता है। बात हम करेंगे तो बुद्ध की प्रतिमा, जैसे मैंने बोला आपको कि जिसे लंदन में रख दिया गया, ये पाँच सौ केजी की यहाँ पे प्राप्त हुई थी। इसके ये सात सौ फुट का था, अठारह सौ इकसठ में इसको पाया गया। कहाँ से? तो सुल्तानगंज से और नालंदा के पास इसे पाया गया, है ना। विक्रमशिला के बारे में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। फिर हम जानते हैं, देखिए यही ये शिव जी की मंदिर है जहाँ पे हम बात कर रहे थे। तो और भी आश्रम्स की भी यहाँ पे पूजा, बहुत सारे आश्रम हैं, जैसे कि कुप्पा कुप्पा घाट आश्रम है। अब कहलगांव में जो बटेश्वर महादेव का मंदिर है उसी के सामने काली जी का मंदिर है। अब ये ऐसा संजोग है कि दोनों आमने सामने हैं, तो यहाँ पे तंत्र विद्या की भी पढ़ाई होती है। साथ ही साथ हम यहाँ पे देख रहे हैं कि एक आश्रम है, ये मैं आपको बता रही हूँ जो टूरिस्ट साइट्स हैं, तो ये कुप्पा घाट आश्रम है जहाँ पे लोग आते हैं विजिट करने के लिए, और महर्षि मेही आश्रम इसे कहा जाता है, यहाँ पे लोग आते हैं। अगर हम आश्रम की बात करें, ऋषि की बात करें, तो यहाँ पे आप देखेंगे अजगैवीनाथ, अजगैवीनाथ ही वो जगह है जहाँ पर शिव जी का मंदिर है। अब समुद्र मंथन के समय में शिव जी ने सारा जहर घोट लिया था और इसके कारण उनके शरीर में जहर आ गया, या फिर जो उनका कंठ है जहाँ पे जहर आ गया, नीला पड़ गया, उनकी पूरी शरीर जो है वो गर्म हो गई थी, और इस कारण से भी आप जानते हैं कि शिवलिंग पर जल चढ़ाया जाता है। तो यहाँ जो हम बैद्यनाथ धाम जाते हैं, सावन के महीने में लोग कांवड़ उठा के जाते हैं देवघर, और वहाँ पर शिव जी को हम जल चढ़ाते हैं, तो उसकी शुरुआत यहाँ से ही, कांवड़ यात्रा की शुरुआत यहाँ से ही होती है। बहुत सारे मान्यता है कि किसने कांवड़ यात्रा की शुरुआत की, तो कहते हैं कि राम जी ने भी कांवड़ यात्रा की शुरुआत की, एक मान्यता ये भी है। तो यहाँ से ही कांवड़ यात्रा की शुरुआत होती है।
गंगा नदी के बारे में एक कथन यह है कि गंगा नदी को यहाँ पर जानवी नदी कहा जाता है, क्योंकि जहनु नदी, जहनु जो है वो ऋषि थे, उन्होंने गंगा नदी को घोट लिया था। उसके बाद से जब उन्होंने वापस से गंगा नदी को अपने स्थान पर रखा तो इसका नाम जानवी नदी पड़ गया। साथ ही साथ आप देखेंगे गंगा नदी जो है वो यहाँ से उत्तर वाहिनी हो जाती है, यानी कि ये उत्तर की ओर बहती है। ये जो ये सारी चीज़ें जो हैं ये त्रेता युग की ये कहानी है, लेकिन इसका कोई प्रमाण नहीं है, कोई साक्ष्य नहीं है। आपके लिए जानना ज़रूरी है कि जानवी नदी भी इसे कहा जाता है। फिर हम देखेंगे कि आ, आ, अगर हम पर्सनालिटीज़ की बात करें तो तिलका मांझी यहाँ पे फेमस पर्सनालिटी है। ये जबड़ा पहाड़िया के नाम से भी इनको जाना जाता था। सेवनटीन एटी फोर में इन्होंने रिवोल्ट किया और एटीन एटी फाइव में इनका निधन हो गया। साथ ही साथ कादम्बिनी गांगुली के बारे में भी आपने सुना होगा। कादम्बिनी गांगुली एटीन एटी नाइन में ये कांग्रेस में सबसे पहली बार भाषण देने वाली महिला बनी। कादम्बिनी गांगुली पहली महिला फिजिशियन थी भारत की, यानी कि इन्होंने डॉक्टर की उपाधि, डॉक्टर की पढ़ाई की और उसके बाद प्रैक्टिस भी किया। तो कामिनी गांगुली के बारे में भी हम जानते हैं। कामिनी गांगुली ने उन्नीस सौ छह में उन्नीस सौ छह में वन नाइन ज़ीरो सिक्स में इन्होंने महिला संगठन का भी फॉर्मेशन किया और उसकी अध्यक्षता भी की। तो ये कुछ पर्सनालिटीज़ हैं जैसे कि तिलका मांझी और कामिनी गांगुली। फिर हम बात कर रहे थे हथ हथ रघा की, यानी कि जो हैंडीक्राफ्ट्स होते हैं। तो ये आपसे मेरा प्रश्न था तो मैं बता देती हूँ, ये नाथगढ़ गांव में इसे जो इसका नाथगढ़ गांव है जहाँ पे बड़ाबड़ी बड़ाड़ी, यहाँ पे ही हैंडीक्राफ्ट का इंडस्ट्री सेटल किया गया। यहीं पर आपका, और भागलपुर में आपका कोकून बैंक तो है ही, तो यहाँ कोकून बैंक नहीं है, भागलपुर में आपका कोकून बैंक है, ये तो आप जानते ही हैं। तो साथ ही साथ आप मुझे बताइएगा कि भागलपुर में और क्या क्या चीज़ें आपको भागलपुर के बारे में पता है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और मेरा सवाल आपसे ये है कि भागलपुर का प्रसिद्ध शिव मंदिर कहाँ पर स्थित है, जो कि हमने लेक्चर में बताया है आपको, लेकिन तो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं कि जो शिव मंदिर है भागलपुर का वो कहाँ पे स्थित किया गया है। शुक्रिया।